मद जीवन में जब भी कोई वस्तू या कोई सुक्सन साधन अधिक तर मात्रा में आपके पास आता है तो एक श्रेश्ट होने की भावना जागरत होती है जो या तो आत्मविश्वास बनती है या एहंकार अब आत्मविश्वास और एहंकार में बहुत बड़ा अंतर है मैं यह कर सकता हूं मैं वो भी कर सकता हूं यह आत्मविश्वास है केवल मैं ही यह कर सकता हूं केवल मैं ही वो भी कर सकता हूं मैं ही सर्वश्रेश्ट हूं यह है एहंकार अब यह एहंकार इसकी पुकार बहुत ऊची होती है और इसका प्रहार सर्वप्रथम आप ही को काट अब इस एहंकार का विपरीज शब्द है व्यमकार अर्थाज स्वयम से उपर उठकर दूसरों के विशय में सोचना संसार के विशय में सोचना इस व्यमकार में सोची